हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे राजनीतिक समाजीकरण को, जिसे पॉलिटिकल सोशलाइजेशन कहा जाता है। दोस्तों, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन के साथ पॉलिटिकल कल्चर और पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन भी इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस वीडियो में हम पॉलिटिकल सोशलाइजेशन को डिटेल में स्टडी करेंगे और साथ ही इंटर रिलेशन भी समझने की कोशिश करेंगे कि पॉलिटिकल कल्चर कैसे बनता है पॉलिटिकल सोशलाइजेशन से। तो सबसे पहले इसका शाब्दिक अर्थ को समझने की कोशिश करते हैं राजनीतिक समाजीकरण के। जिस प्रक्रिया के द्वारा व्यक्ति राजनीति के संबंध में ज्ञान प्राप्त करता है, उस प्रक्रिया को राजनीतिक समाजीकरण कहते हैं। सिंपल है, बहुत सिंपल है। एक ऐसा प्रोसीजर, एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा व्यक्ति पॉलिटिक्स के विषय में, पॉलिटिक्स के संबंध में ज्ञान प्राप्त करता है, उसे क्या कहा जाता है? राजनीतिक समाजीकरण। राजनीतिक समाजीकरण राजनीतिक संस्कृति को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित करने का साधन है। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन क्या है? ये पॉलिटिकल कल्चर को क्या है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को क्या है, ट्रांसफर करता है। पॉलिटिकल कल्चर क्या होता है बेसिकली? पॉलिटिकल कल्चर, जैसे हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल कल्चर में डेमोक्रेसी क्या है, डेमोक्रेसी की संस्कृति हमारे पास रही है। पॉलिटिकल कल्चर के अंदर क्या है, डेमोक्रेसी की संस्कृति है। तो डेमोक्रेसी की जो संस्कृति है वो ट्रांसफर कैसे होती है आगे? पॉलिटिकल सोशलाइजेशन के साथ। आज अपने, आज के युग में क्या है, अपने बच्चों को क्या है, हम पॉलिटिकल सोशलाइजेशन उनका करते हैं डेमोक्रेसी के आधार पे। उनका सोशलाइजेशन इस प्रकार से किया जाता है कि डेमोक्रेसी के गुण उनके अंदर आ पाए। कौन से? स्वतंत्रता की रिस्पेक्ट हो, भाईचारा हो, न्याय की रिस्पेक्ट हो, इक्वालिटी उसमें हो। तो ये क्या है, डेमोक्रेसी के बेसिक वैल्यूज है। और इस वैल्यूज को जब हम आगे ट्रांसफर करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, पॉलिटिकल कल्चर का ट्रांसफर किसके द्वारा, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन के द्वारा। आमंड व पावेल के अनुसार राजनीतिक समाजीकरण एक विधि है। ये क्या है, एक मेथड है जिसके द्वारा राजनीतिक संस्कृति स्थिर रखी और बदली जाती है। इस कार्य की पूर्ति द्वारा व्यक्तियों को राजनीतिक संस्कृति में लाया जाता है और राजनीतिक उद्देश्य के प्रति उनके दृष्टिकोणों का निर्माण किया जाता है। राजनीतिक संस्कृति के नमूने में परिवर्तन भी राजनीतिक समाजीकरण द्वारा ही किए जाते हैं।
हर्बर्ट हाइमेन की उन्नीस सौ उनसठ की प्रकाशित पुस्तक पॉलिटिकल सोशलाइजेशन से इसका क्रमबद्ध अध्ययन किया जाने लगा। राजनीतिक समाजीकरण कोई अचानक प्राप्त होने वाली क्रिया नहीं, अपितु ये एक सतत विकास का परिणाम है। यानी राजनीतिक समाजीकरण एकदम से प्राप्त नहीं किया जा सकता है। राजनीतिक समाजीकरण क्या है? Day by day, daily continuous ये एक प्रोसेस है। जैसे उन्नीस में भारत आज़ाद हुआ 1950 में भारत का संविधान लागू हुआ 1950 के बाद क्या है, हमने राजनीतिक समाजीकरण की प्रक्रिया में अपने चरण रखे। आरंभिक समय में अगर बात करें तो वोट शेयर कितना होता, वोट परसेंटेज कितना होता था, पाँच से दस प्रतिशत के बीच होता था, यानी केवल पाँच से दस प्रतिशत लोग ही वोट देते थे। लेकिन धीरे धीरे राजनीतिक समाजीकरण होने लगा, लोगों को क्या है, राजनीति में इन्वॉल्व किया जाने लगा, लोगों को राजनीति की शिक्षा दी जाने लगी, राजनीति की अवेयरनेस लोगों के अंदर आने लगी और आज के टाइम में पचपन से साठ प्रतिशत या फिर साठ प्रतिशत से भी ऊपर क्या है, आज के टाइम पे वोट, वोटिंग होती है। तो ये किसका नतीजा है? ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस का नतीजा है जो पॉलिटिकल सोशलाइजेशन के द्वारा होती है। राजनीतिक व्यक्ति के जन्म से लेकर लेने से सॉरी, राजनीति व्यक्ति के जन्म से जन्म लेने से लेकर मृत्यु तक चलती है, जो समय, अवस्था, परिस्थिति अनुसार अलग-अलग होती है। राजनीतिक समाजीकरण के प्रकार। प्रकट राजनीतिक समाजीकरण, सिंपल शब्दों में मैंने आपको समझा दिया। I hope आपके दिमाग में एक नक्शा, एक मैप क्लियर हो गया होगा। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन क्या होता है, राजनीतिक समाजीकरण क्या होता है, यानी राजनीति के बारे में लोगों की अवेयरनेस, राजनीति क्या है, लोगों के दिमाग में बैठ जाना, राजनीति के बारे में जो बेसिक अवधारणा है लोगों के दिमाग में बैठ जाना, राजनीति को समाज के बीच क्या है, मान्यता मिलना, राजनीति के बारे में लोगों में अवेयरनेस जो होती है उसे कहा जाता है राजनीतिक समाजीकरण। ठीक है, तो अब देख लेते हैं इसके प्रकार। सबसे पहले प्रकट राजनीतिक समाजीकरण। प्रकट यानी जो प्रकट है, जो दिख रहा है आपको। जब राजनीतिक व्यवस्था संबंधी जानकारी, अभिमुखीकरण और मूल्यों का स्पष्ट रूप से जानबूझकर संचार होता है तो यह राजनीतिक समाजीकरण का प्रकट रूप होता है। इसमें समाजीय राजनीति के संदर्भ में राजनीतिक संबंधों के बारे में मनोवृत्तियां बनाई जाती है। जब मनुष्य प्रत्यक्ष या प्रकट साधनों द्वारा राजनीतिक संस्कृति, मूल्यों व झुकाव आदि को ग्रहण करते हैं तो इसे प्रत्यक्ष राजनीतिक समाजीकरण का नाम दिया जाता है। रूस, चीन व अन्य समाजवादी राज्य प्रत्यक्ष राजनीतिक समा, समाजीकरण के महत्वपूर्ण उदाहरण हैं।
दूसरा होता है लुप्त या अप्रत्यक्ष राजनीतिक समाजीकरण। तो सबसे पहले प्रकट राजनीतिक समाजीकरण को थोड़ा सा एक्सप्लेन आपके सामने कर लेता हूँ। प्रकट राजनीतिक समाजीकरण का मतलब होता है जहाँ पे पॉलिटिकल सोशलाइजेशन क्या है, लोगों के ऊपर थोपी जाती है या फिर लोगों के ऊपर प्रत्यक्ष रूप से उसका प्रयोग किया जाता है। किसके माध्यम से? प्रकट साधनों द्वारा राजनीतिक संस्कृति मूल्यों व झुकाव को ग्रहण करते हैं। प्रकट का मतलब भारत के संदर्भ में आप देखिए, भारत के अंदर प्रकट जो प्रकट का मतलब है direct. Direct political socialisation Bharat में कैसे होती है? नंबर वन, आप स्कूल में जाते हैं, राष्ट्रगान का सम्मान होना चाहिए। राष्ट्रगान जब बजता है आपको खड़ा है, खड़ा होना है और स्ट्रेट खड़ा होना है और सीधे आपको देखना है। वो आपका क्या है, एक प्रकार से सोशलाइजेशन हो रहा है आपके प्रतीकों के बारे में, आपके मूल्यों के बारे में। आपको आपकी जो फंडामेंटल ड्यूटीज है वो प्रत्यक्ष है। आपको स्मारकों का, अपने जो इतिहास के अंदर जो आपके राष्ट्रीय आंदोलन के स्मारक रहे हैं, राष्ट्र आदर्श रहे हैं, उनका पालन करना है, वो भी आपका एक समाजीकरण किया जा रहा है, आपको उसके अनुसार ढालने की कोशिश की जा रही है। आपको राष्ट्रीय तिरंगे का सम्मान करना है किसी भी हाल में, वो भी एक पॉलिटिकल सोशलाइजेशन है। लेकिन ये क्या है, डायरेक्ट है, ये प्रकट है, ये आपको दिख रहा है, ये आप अगर इसकी उल्लंघना करते हैं तो आपको दंड दिया जाएगा। और ये जो प्रकट पॉलिटिकल सोशलाइजेशन है, राजनीतिक समाजीकरण है, रूस, चीन और साम्यवादी देशों में बहुत ज़्यादा ये थोपा जाता है या फिर लोगों के ऊपर अप्लाई किया जाता है। चीन की जब हम बात करते हैं, चीन की जो किताबें थी, चीन ने जो किताबें लिखी थी वो क्या है, साम्यवाद की संस्कृति के तौर पे, धर्म ग्रंथों के तौर पे बांटी जाती थी लोगों के अंदर। ठीक है, लोगों के पास ले जाते थे, माओ के जो विचार है वो लोगों तक पहुंचाए जाते थे, किताबें बांटी जाती थी, ऑफिशियली बांटी जाती थी माओ के विचारों को फैलाने के लिए, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन करने के लिए। ठीक है, तो I hope आपको ये प्रकट राजनीतिक समाजीकरण समझ आ गया होगा, जहां पे प्रत्यक्ष तौर पे किया जाता है समाजीकरण। दूसरा होता है लुप्त या अप्रत्यक्ष राजनीतिक समाजीकरण। लुप्त का मतलब होता है ये दिखता नहीं है, ये इनडायरेक्ट पॉलिटिकल सोशलाइजेशन होता है। जब व्यक्ति अप्रत्यक्ष साधनों द्वारा राजनीतिक संस्कृति को ग्रहण करते हैं तो इसे लुप्त या अप्रत्यक्ष राजनीतिक समाजीकरण कहते हैं।
राजनीतिक समाजीकरण का अप्रकट या अप्रत्यक्ष रूप सरकार के प्रभाव क्षेत्र से प्रभावित नहीं होता है। यह स्वतः है, स्वतः ही होने वाली एक प्रक्रिया है। इसमें राजनीति संबंधी मान्यताएँ जैसे राजनीतिक संस्कृति, मूल्य और विचार बनाए नहीं जाते, बल्कि व्यक्ति के बाहरी समाजीकरण की बाहरी प्रक्रिया के साथ स्वतः ही बन जाते हैं। अब देखिए, जैसे हम कंप्यूटर के बारे में पढ़ते हैं, एक हार्डवेयर होता है, ठीक है, दूसरा सॉफ्टवेयर होता है। तो जो प्रकट राजनीतिक समाजीकरण है उसको आप हार्डवेयर मान के चलिए। ये क्या होते हैं, ये गवर्नमेंट के द्वारा ये दिखते हैं हमें, राष्ट्रीय ध्वज हमें दिख रहा है, उसका सम्मान करना है, राष्ट्रीय गान बज रहा है तो हमें वो सुन रहा है, उसका सम्मान करना है, हमारे प्रतीक है उसका सम्मान करना है, और गवर्नमेंट ने जो कानून बनाए हैं उसका सम्मान करना है, हमें सरकार का सम्मान करना है, राष्ट्रपति का सम्मान करना है, प्रधानमंत्री का सम्मान करना है। वो एक क्या है, वो हमें दिख रहा है, वो एक संस्था है, वो एक इंस्टीट्यूशन है, तो उसको आप हार्डवेयर कह सकते हैं। लेकिन जो ये सॉफ्टवेयर है, लुप्त होता है, सॉफ्टवेयर किसी को दिखता नहीं है, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से वो जितने भी आपके हार्डवेयर होते हैं उसको चलाता है। अप्रत्यक्ष में क्या होता है? अप्रत्यक्ष में जैसे हमें भाईचारा बनाना है, भाईचारा बनाए रखना है, हमें स्वतंत्रता को क्या है, स्वतंत्रता की जो अवधारणा है उसका सम्मान करना है, हमें कानूनों का सम्मान करना है व्यक्तिगत तौर पर, निजी तौर पर, ठीक है। तो ये क्या है, फॉर एग्जाम्पल आप अगर किसी का सम्मान नहीं करते हैं तो वो आपके अंदर थोड़ी घुसेगा कि आप सम्मान कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो हमारे अंदर होना चाहिए सम्मान, ठीक है। राष्ट्रगान बज रहा है, आप उठ रहे हैं, वो दिख रहा है, ठीक है। कहीं पे फॉर एग्जाम्पल देश के संविधान के बारे में बात हो रही है, ठीक है, संविधान के बारे में बात हो रही है और संविधान के बारे में ऐसी बात हो रही है जो कि गलत है, तो आप क्या है, आप उसका विरोध करेंगे, आप उसका विरोध करेंगे, विरोध प्रदर्शन करेंगे, तो वो क्या होगा, वो होगा प्रकट राजनीतिक समाजीकरण। लेकिन अप्रकट क्या होगा, अप्रकट समाजीकरण ये होगा कि आप देश के संविधान को अपने मन से मान रहे हैं और कभी भी उसके बारे में गलत नहीं सोचेंगे। आपका जो राजनीतिक समाजीकरण है वो आपकी राजनीतिक संस्कृति इस प्रकार की बन गई है संविधान को लेके, राष्ट्रीय ध्वज को लेके, कि आप बंद कमरे में भी बैठे हैं, आपको कोई देख भी नहीं रहा है, लेकिन फिर भी आप अगर राष्ट्रगान बज रहा है फिर भी आप खड़े हो रहे हैं, आपके आपके ऊपर कोई पहरा नहीं बैठा हुआ है लेकिन आप फिर भी खड़े हो रहे हैं। आप अपने कमरे के अंदर, बंद कमरे के अंदर है, राष्ट्रीय ध्वज को उसी सम्मान से आप अंदर भी फहरा रहे हैं जितना लोगों के साम, सामने फहराते हैं। आप राष्ट्रीय ध्वज को उतना ही सम्मान से रखते हैं जितना कि लोगों के सामने रखते हैं बिना किसी डर के। तो वो हो गया आपका लुप्त या अप्रत्यक्ष समाजीकरण।
पुरातन राजनीतिक समाजीकरण, पुरातन का मतलब हुआ क्लासिकल, जो पुराना होता है, क्लासिकल पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। प्राचीन व पुरातन समाजों में व्यक्ति रूढ़िवादी मूल्यों, विश्वासों व परंपराओं से जुड़े होते हैं। यह राजनीतिक शिक्षा व राजनीतिक चेतना के अभाव के कारण होता है। कोई भी व्यक्ति राजनीतिक शक्ति प्राप्त कर लेता है और सत्ता का प्रयोग करके लोगों से अपने आज्ञाओं का पालन करवाता है। साधारण व्यक्ति राजनीतिक गतिविधियों में भाग नहीं लेते हैं। इस प्रकार का राजनीतिक समाजीकरण कबायली समाज में प्रचलित होता है या पाया जाता है। अब देखिए, प्राचीन के अंदर क्या होता है, जो प्राचीन पॉलिटिकल सोशलाइजेशन होता है उसमें क्या होता है, उसमें रूढ़िवादी मूल्य होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप मोनार्की को ले लीजिए, मोनार्की इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, या कबीला भी इसका बेस्ट एग्जाम्पल हो सकता है, लेकिन मोनार्की से आप समझिए। मोनार्की में कुछ रूढ़िवादी मूल्य होते हैं, उसमें इस प्रकार से लोगों का पॉलिटिकल सोशलाइजेशन किया जाता है, लोगों को समाज के ढांचे में ढाला जाता है कि राजा की आज्ञा का पालन करना है। एक प्रकार का सोशलाइजेशन हो गया वो। राजा ईश्वर का अवतार है, वो भी एक प्रकार का पॉलिटिकल सोशलाइजेशन है, क्योंकि ये विश्वास और परंपराओं से जुड़ा हुआ है। राजा किसी को भी मृत्यु दंड दे सकता है, राजा से बड़ा कोई भी नहीं है। इस प्रकार ये भी क्या है, परंपरागत है, ठीक है। और यह राजनीतिक शिक्षा और राजनीतिक चेतना के अभाव के कारण होता है, क्योंकि लोगों के पास क्या है, पॉलिटिकल अवेयरनेस नहीं होती है, उनको नहीं पता है कि डेमोक्रेसी क्या है, उनको नहीं पता है कि राजा ईश्वर का अवतार नहीं है, बल्कि वो भी हमारी तरह आदमी है, क्यों, क्योंकि उनके पास वो शिक्षा नहीं है, ठीक है। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन, धर्म को हम अगर आधार माने तो धर्म भी इसी श्रेणी में आता है, रिलीजन भी इसी श्रेणी में आता है। आपको क्या है, हिंदू धर्म के बारे में जानकारी दी जा रही है, पुरातन ये हमारे आ, ये भगवान है, ये भगवान है, इनका ये काम है, इनकी पूजा ऐसे करनी है, इनकी पूजा वैसे करनी है, वो भी आपका एक सोशलाइजेशन है। लेकिन जब रिलीजन को यूज किया जाता है पॉलिटिक्स के अंदर, तो वो भी एक पॉलिटिकल सोशलाइजेशन आएगा कि ये पार्टी जो है ये स्पेसिफिक धर्म को प्रमोट करती है, ठीक है। तो बेसिकली I hope आपको ये समझ आ गया होगा क्लासिकल या फिर एंशियंट पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। अगला है आधुनिक राजनीतिक समाजीकरण यानी मॉडर्न पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। आधुनिक विश्व में व्यक्ति को बाल्यकाल से ही कुछ राजनीतिक भूमिका निभाने के लिए तैयार किया जाता है, यानी जन्म से ही पॉलिटिकल सोशलाइजेशन व्यक्ति का करना शुरू कर देते हैं।
आ, आ, स्कूलों, कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में उन्हें विभिन्न राजनीतिक समस्याओं और राजनीतिक व्यवस्थाओं से संबंधित शिक्षा प्रदान की जाती है। आप देखते हैं भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में देखिए कक्षा नौ से, वैसे तो सिक्स से ही शुरू हो जाता है। सिक्स से क्या है, डेमोक्रेसी के बारे में आपके एक चैप्टर लगा होगा, भारत में लोकतंत्र। छठी से लेके लोकतंत्र के बारे में पढ़ाया जाएगा। वैसे तो जब हमारे टाइम की अगर हम बात करें, क्लास तीन से या क्लास दो से नैतिक शिक्षा पढ़ाई जाती थी हम लोगों को, जिसमें हमारे जो फ्रीडम, जो हमारे फ्रीडम मूवमेंट है उससे जुड़े हुए जो प्रमुख नेता है महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, उन सभी लोगों को स्कूलों के अंदर पढ़ाया जाता था। तो ये क्या है, मॉडर्न टाइप की पॉलिटिकल सोशलाइजेशन है। बच्चा जैसे ही स्कूल जाता है, स्कूल से ही उसे अपने महापुरुषों के बारे में बताया जाता है, इंडियन नेशनल मूवमेंट के बारे में बताया जाता है, हमने आज़ादी कैसे प्राप्त की, लोकतंत्र क्या होता है, भारत में लोकतंत्र क्या है, संसद क्या है, संसदीय प्रणाली कैसे काम करती है, उसके बारे में क्या है पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। मॉडर्न जो पॉलिटिकल सोशलाइजेशन है वो स्कूल कॉलेजों से शुरू हो जाती है। इस प्रक्रिया में समाचार पत्र, रेडियो, दूरदर्शन महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। समाचार पत्रों में आज 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस को आ, इन इन विभूतियों को नवाजा गया, इन सम्मान से नवाजा गया, इन्होंने उत्कृष्ट काम किया, इन्होंने आ, मतलब इस तरीके से क्या है। और साथ में रेडियो के माध्यम से जो प्राचीन जो हमारी सभ्यता चली आई है डेमोक्रेसी की, उसके बारे में बताया जाता है, फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में इन मीडियम के माध्यम से बताया जाता है। समरूप तथा निरंतर राजनीतिक समाजीकरण। समरूप का मतलब होता है जिसका एक तरीके का रूप होता है और निरंतर यानी डायनेमिक या कॉन्टिन्यूअस। इस तरह के राजनीतिक समाजीकरण में व्यक्तियों पर एक जैसे प्रभाव होते हैं और लगातार होते रहते हैं। ठीक है, इस प्रकार से पॉलिटिकल सोशलाइजेशन किया जाएगा कि व्यक्तियों पर एक जैसे प्रभाव होंगे और ये कॉन्टिन्यूअस होते रहेंगे। सभी कार्यकर्ता एक निश्चित प्रकार के राजनीतिक झुकाव बनाए रखते हैं। इसमें व्यक्तियों में टकराव की संभावना कम होती है। लोग आपस में तथा एक दूसरे के राजनीतिक संस्थानों और मूल्यों का समर्थन करते हैं। भिन्न तथा अविरल राजनीतिक समाजीकरण अगला है, लेकिन उससे पहले समरूप तथा निरंतर समाजीकरण को समझते हैं। अब देखिए समरूप का क्या मतलब हुआ। आपका समाजीकरण इस तरीके से किया जाएगा कि मैं हिमाचली नहीं हूं, मैं क्या हूं, मैं हूं इंडियन।
मैं इंडियन हूँ, सिंपल है। यहाँ पे क्या हुआ, ये समरूप, इंडियन तो सब है, वो हिमाचल का हो, वो पंजाब का हो, हरियाणा का हो, तो इससे क्या होगा, टकराव नहीं होगा क्षेत्रवाद के आधार पे कि हम सब भारतीय हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हम सब है भाई भाई। ये भी एक प्रकार का पॉलिटिकल सोशलाइजेशन का एक विचार है, जिसके अंदर ये कहा गया है कि जितने भी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब क्या है, भाई भाई है। इस प्रकार से लोगों के अंदर क्या है, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन किया जाएगा। तो ये क्या है, समरूप है और ये निरंतर है, यानी आज हमने बोल दिया ऐसा नहीं है, ये कॉन्टिन्यूस है। आने वाले टाइम में भी आज हम खुद को भारतीय मान रहे हैं, हिमाचली नहीं मान रहे, तो आने वाली जो पीढ़ी है वो भी अपने आप को भारतीय मानेगी और भारत के साथ अपने आप को जोड़े रखेगी। समरूप के अंदर क्या है, कौन से मेथड यूज किए जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल स्पोर्ट्स, क्रिकेट इसमें यूज किया जाएगा। क्रिकेट देशभक्ति का एक प्रमुख साधन है। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन का भी एक अच्छा माध्यम इसको माना जा सकता है, क्योंकि क्रिकेट के द्वारा क्या होता है, क्रिकेट के द्वारा एक फीलिंग आती है, वननेस की फीलिंग आती है लोगों के अंदर कि भारत जीत रहा है, पाकिस्तान को हरा दिया। ठीक है, भारत जीत रहा है तो लोग उछल रहे हैं, बड़े नारे लगा रहे हैं, कहीं पटाखे फोड़ रहे हैं। ठीक है, इस प्रकार का माहौल देश के अंदर बन रहा है, यानी लोगों के अंदर क्या है, पॉलिटिकल अवेयरनेस आ रही है कि हमारा जो ये देश है, हमारा देश आ, महान है, हम भारत महान है, भारत देश महान है। ये भी क्या है, एक प्रकार की क्या है, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन का समरूप मेथड है और ये निरंतर चलता है। अगला देखते हैं, भिन्न तथा अविरल राजनीतिक समाजीकरण। भिन्न भिन्न, भिन्न भिन्न मतलब अलग, डिफरेंट। अविरल यानी जो विरला होता है या फिर आ, आ, फैला हुआ होता है। ठीक है, भिन्न तथा अविरल राजनीतिक समाजीकरण, यह सदृश्य तथा निरंतर राजनीतिक समाजीकरण के एकदम विपरीत होता है। तो समरूप के ये बिल्कुल विपरीत होता है। इसमें व्यक्तियों के राजनीतिक विश्वास, मूल्य और राजनीतिक झुकाव भिन्न होते हैं। इसमें व्यक्तियों तथा समूहों में एक दूसरे पर विश्वास व सहयोग के स्थान पर घृणा और संदेह रहता है। व्यक्ति राजनीतिक व्यवस्था से संतुष्ट नहीं होते। इसका एग्जाम्पल आपको बताऊं, भारत क्या है, विविधताओं वाला देश है। यहाँ पे हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, यहाँ पे कबीले हैं, यहाँ पे 28 राज्य हैं, यहाँ पे 7-8 केंद्र शासित प्रदेश है। ठीक है, सबके अप अपने मकसद है, सबका अप अपना डेवलपमेंट गोल है। तो ये क्या है, ये भिन्न तथा अविरल है। लेकिन राजनीतिक समाजीकरण कैसे होता है, इसका एग्जाम्पल आप लीजिए यहाँ पे आरएसएस।
ये एक आरएसएस है, ये हिंदू धर्म को प्रमोट करता है, ये भारतीयता को प्रमोट करता है, ये ऐसी बात करता है कि हमने वननेस लानी है, पूरे जो पूरा एशिया है उसको एक कर देना है, भारत को अखंड बना देना है, यानी बांग्लादेश को भी वापस जोड़ लेना है, पाकिस्तान को भी वापस जोड़ लेना है, भूटान, नेपाल, इन सबको क्या है भारत में वापस जोड़ देना है, ठीक है। हालाँकि ये पॉसिबल है, ये तो पॉसिबल नहीं है, ये तो साम्राज्यवाद है, लेकिन ये विचार है, ये आरएसएस का विचार है। आरएसएस से केवल क्या है, हिंदू की बात करेगा, हिंदू के फेवर की बात करेगा, उसके अंदर ऐसी वैल्यूज डालेगा, ऐसा पॉलिटिकल सोशलाइजेशन करेगा जिससे कि हिंदू राष्ट्र बन सके। आज 2014 के बाद आपने ज़्यादा सुना होगा हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र। ये कारण क्या है? क्योंकि बीजेपी जो है वो आरएसएस से निकली है। दूसरा एग्जाम्पल आप लीजिए, भीम आर्मी। भीम आर्मी अभी ये नई नई उत्पन्न हुई है भारतीय संदर्भ में। तो भीम आर्मी किस तरीके के विचार लोगों के अंदर, अपने समूहों के अंदर, अपने जो ग्रुप्स बने होते हैं उनमें कैसे भर रही है? अंबेडकरवादी विचार भर रही है, दलितों को एकत्रित करने के विचार भर रही है, इस प्रकार के विचार भर रही है कि जो पॉलिटिकल जो इंस्टीट्यूशन है वो दलितों के फेवर में नहीं है, उसको दलितों के फेवर में कैसे किया जाए। वैसे ही लीग ऑफ नेशन की हम सॉरी लीग ऑफ नेशन नहीं, आ, मुस्लिम लीग की बात करते हैं तो मुस्लिम लीग किस प्रकार के विचार भरती है, भरती थी, तो ये मुस्लिमों का किस प्रकार से वेलफेयर हो। तो यहाँ पे सोशलाइजेशन तो हो रहा है देश के अंदर, लेकिन अलग अलग हो रहा है। इसमें डेफिनेटली क्या होता है, इसमें आ, अलग अलग मूल्य होते हैं, अलग अलग राजनीतिक झुकाव होते हैं, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज बनी होती हैं आधारों पे। आ, एक की आपकी बीजेपी बनी है, दूसरी कांग्रेस बनी है, मुस्लिम लीग बनी है, आ, आपकी समाजवादी पार्टी है, बसपा है। इस तरीके से क्या है, अलग अलग पार्टियां बनी होती है और इसमें व्यक्ति एक दूसरे पर विश्वास और सहयोग नहीं करते, बल्कि घृणा की, इससे क्या है, घृणा को बढ़ावा मिलता है, जो कि बिल्कुल गलत है और ये पॉलिटिकल सोशलाइजेशन देश के लिए खतरा उत्पन्न कर सकती है इस प्रकार की। तो बेसिकली हमने देखा पॉलिटिकल सोशलाइजेशन, जिसमें छह प्रकार के पॉलिटिकल सोशलाइजेशन को हमने समझने की कोशिश की। आई हा आई होप आपको ये समझ आ गई होगी, ये छह प्रकार की पॉलिटिकल सोशलाइजेशन क्या कहना चाहती है। अब देखते हैं राजनीतिक समाजीकरण की विशेषताएं, करैक्टरिस्टिक आखिर इसकी क्या है। सबसे पहले देखते हैं उपलब्धता। राजनीतिक समाजीकरण की सबसे मुख्य विशेषता इसकी उपलब्धता है, क्योंकि प्रायः ये प्रत्येक समाज में पाया जाता है। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन वो सोशलिस्ट कंट्री हो, चाइना, रूस, क्यूबा, उत्तर कोरिया, कोई भी कंट्री हो, वो पूंजीवादी हो, अमेरिका की तरह हो, कनाडा की तरह हो, वो प्रत्यक्ष लोकतंत्र हो स्विट्जरलैंड की तरह या भारत की तरह इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी हो, हर जगह पे पॉलिटिकल सोशलाइजेशन उपलब्ध रहता है। ये पहली विशेषता है।
रूप स्पष्ट तथा गुप्त। प्रत्येक समाज में राजनीतिक समाजीकरण स्पष्ट या गुप्त रूप में पाया जाता है, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। राजनीतिक समा-, समाजीकरण की गुप्त प्रक्रिया में गैर राजनीतिक उद्देश्यों के प्रति मनुष्यों की अभिवृत्ति उनकी राजनीतिक अभिवृत्ति को अप्रत्यक्ष रूप में प्रभावित करती है। जब विशेष राजनीतिक उद्देश्यों के प्रति लोगों की राजनीतिक अभिवृत्ति को स्पष्ट रूप से प्रभावित किया जाता है, तब यह राजनीतिक समाजीकरण का प्रत्यक्ष रूप कहलाता है, जो कि मैं पहली स्लाइड में आपको समझा चुका हूं टाइप्स में। संपूर्ण राजनीतिक जीवन को प्रभावित करना। राजनीतिक समाजीकरण व्यक्ति समूह का संपूर्ण राजनीतिक जीवन प्रभावित करता है। जितना भी वोट डालने से लेके, चुनाव लड़ने से लेके, पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करने से लेके सरकार बनाने तक, लगभग हर पोर्शन को, हर पार्ट को पॉलिटिकल सोशलाइजेशन प्रभावित करता है। जो इंसान मुस्लिम लीग से जुड़ा है या फिर उस वैल्यू से जुड़ा है, उस पॉलिटिकल सोशलाइजेशन से जुड़ा है, वो कभी भी आरएसएस समर्थित व्यक्ति को वोट नहीं देता है, और जो आरएसएस से जुड़ा है वो मुस्लिम लीग को नहीं देता है। ये बात बिल्कुल वैलिड है और ये प्रूव है, एक आध को छोड़ के लगभग ये बात प्रूव हो चुकी है। तो ये इसका आ, कहने का मतलब है कि ये पूरे जीवन को प्रभावित करता है और प्रक्रिया को भी प्रभावित करता है। अब देखते हैं राजनीतिक समाजीकरण के साधन, और अक्सर ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि वो कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिसके द्वारा पॉलिटिकल सोशलाइजेशन किया जाता है। और जैसा मैं पहले ही आपको बता चुका हूं कि पॉलिटिकल सोशलाइजेशन आपके जन्म से शुरू होता है और मृत्यु पे खत्म होता है। तो सबसे पहले आपका जन्म किसी परिवार में होता है, तो परिवार सबसे पहली इकाई है जो आपका राजनीतिक समाजीकरण करता है। परिवार बालक की प्रथम पाठशाला मानी जाती है, जिसमें बालक पारिवारिक रीति रिवाजों व परंपराओं के साथ सहयोग करके पारस्परिक निर्भरता एवं राजनीतिक क्रियाओं का पाठ सीखता है। इसमें वो परिवार के मुखिया का अनुकरण करता है, परिवार के मुखिया का, यानी परिवार के अंदर अगर आपके पिताजी कांग्रेस समर्थित है या बीजेपी समर्थित है, तो आरंभिक स्टेज में ये रहता है कि आप भी उसी डायरेक्शन में जाते हैं। और इसीलिए क्या है, देश के अंदर क्या है, जो आरएसएस है वो ग्राउंड लेवल पे जाने की कोशिश करता है, वो शाखाएँ लगाता है, छोटे-छोटे बच्चों के दिमाग को कंट्रोल करके उनको अपनी आइडियोलॉजी के अनुसार ढालने की कोशिश करता है, क्योंकि बचपन में जो घड़ा होता है वो नाजुक होता है और उसको जिधर मर्जी आप चाहो ढाल सकते हैं। और इसीलिए अधिकतर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है, प्रेशर ग्रुप है, वो बचपन या परिवार को केंद्रित रखकर ही अपना पॉलिटिकल सोशलाइजेशन की क्रिया को शुरू करते हैं और यही पॉलिटिकल सोशलाइजेशन आगे चलकर कहाँ पे जाती है? शिक्षण संस्थाओं में। शिक्षण संस्थाएँ। शिक्षण संस्थाएँ राजनीतिक समाजीकरण की एक प्रमुख संस्था है। इसमें बालक अन्य साथियों के साथ राजनीतिक व्यवस्थाओं की विविधताओं और विरोधाभासों के साथ साथ समायोजन करना सीखते हैं। राजनीतिक समाजीकरण में विद्यार्थी पर शिक्षण संस्थाओं के पर्यावरण तथा शिक्षकों का प्रभाव पड़ता है। कैसे? आप किसी स्कूल में गए, वहाँ पे क्या है, आपको राष्ट्रगान के बारे में बताया, बचपन से लेके बात कर रहा हूँ, आगे चल के आपको संविधान के बारे में बताया, फिर एक लोकतंत्र का भी चैप्टर उसमें लगा। लेकिन इसमें शिक्षकों का भी प्रभाव पड़ता है कि शिक्षक किस आइडियोलॉजी का है, किस प्रकार का सोशलाइजेशन शिक्षक का हुआ है, वो भी डिपेंड करता है। और शिक्षण संस्थाएँ आगे चलकर जैसे कॉलेजों में जाते हैं तो कॉलेजों में C S C A elections होते हैं, स्टूडेंट्स इलेक्शन होते हैं, उसमें अलग-अलग विचारधाराओं पर आधारित पार्टी होती है, एन एस यू आई है, एस एफ I है, ए बी वी पी है, तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे भी पॉलिटिकल सोशलाइजेशन की एक डायरेक्शन उन लोगों को दी जाती है जिधर उनका वैचारिक रुझान होता है। अगला होता है राजनीतिक दल, पॉलिटिकल पार्टी। विभिन्न राजनीतिक दलों की अलग-अलग विचारधाराएँ होती है। राजनीतिक दल अपनी नीतियों, विचारधारा तथा कार्यक्रमों के माध्यम से राजनीतिक समाजीकरण का कार्य करता है। तो सबसे मेन काम करता है पॉलिटिकल पार्टी पॉलिटिकल सोशलाइजेशन का। फॉर एग्जाम्पल, एक पार्टी है, वर्तमान की बात करें, बीजेपी पार्टी है, बीजेपी पार्टी हिंदू राष्ट्र बनाना चाहती है भारत को, तो भारत के अंदर इस प्रकार की पॉलिटिकल सोशलाइजेशन का काम मीडिया के माध्यम से किया जाएगा कि लोगों का झुकाव उस आइडियोलॉजी की तरफ हो। हमने हिंदू राष्ट्र बनाना है, हिंदू राष्ट्र कैसे बनाएँ, हमें डिबेट लानी पड़ेगी, हमें अपनी संस्कृति को महान बताना पड़ेगा, हमें आ, क्या करना पड़ेगा, हमें आ, जो हिंदू संस्कृति है उसके बारे में विचार लोगों के बीच डालने पड़ेंगे, हमें ये बताना पड़ेगा कि यूनिफाइड सिविल कोड लाना पड़ेगा, यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना पड़ेगा, जिससे अलग-अलग धर्म क्या है एक प्रकार की संस्कृति में आ जाए। ठीक है, तो उस प्रकार से पॉलिटिकल पार्टी काम करती है। उसके बाद राष्ट्रीय प्रतीक, जो नेशनल सिंबल होते हैं, विभिन्न रा, राजनीतिक प्रतीकों और राष्ट्रीय प्रतीकों जैसे राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रगीत, राष्ट्रीय दिवस समारोह, सेना की परेड आदि के माध्यम से राजनीतिक व्यवस्था एवं राजनीतिक आदर्शों के प्रति नागरिकों में राजनीतिक आस्था के भाव पैदा किए जाते हैं। अगला जो साधन है वो है जनसंचार के माध्यम। राजनीतिक ज्ञान तथा राजनीतिक विचारों को बढ़ाने में आधुनिक समय में जनसंचार के साधनों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
वर्तमान समय में समाचार पत्र, टेलीविज़न, रेडियो आदि जनसंचार के प्रमुख साधन हैं जो चुनाव के दौरान जनमत को प्रभावित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और आज के टाइम की अगर बात करें तो जनसंचार के माध्यमों में काफ़ी चेंज आया है। डिजिटल प्लेटफॉर्म में website, blogs, social media, YouTube, Facebook, Instagram, इस प्रकार के काफ़ी ऐसे संसाधन आ चुके हैं जिसके द्वारा हर एक व्यक्ति तक व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी हर एक व्यक्ति तक पहुँचने की कोशिश करती है और हर एक व्यक्ति तक वो विचार पहुँचाया जाता है जिसके द्वारा जिस तरीके से जिस भी डायरेक्शन में व्यक्ति को ले जाना है उस प्रकार की सोशलाइजेशन व्यक्ति की की जाती है। अब देखते हैं राजनीतिक समाजीकरण में बाधाएँ, वो बैरियर कौन-कौन से हैं जो पॉलिटिकल सोशलाइजेशन को होने से रोकते हैं। सबसे पहले वंशानुक्रमण। कुछ रोगों का संक्रमण वंशानुगत होता है, माता-पिता का रोग बच्चों में लग जाता है और रोगावस्था में होने के कारण बच्चा समूह व राज्यों के नियमों के प्रति कोई उचित रुचि नहीं दिखाता। अभी संक्रमण वो नहीं है कि बीमारी हो गई, कोई वायरस फैल गया। संक्रमण का मतलब है जैसे आपके पिता रूढ़िवादी थे, पॉलिटिकल पार्टी से उनका कोई लेना देना नहीं, हालाँकि वो एजुकेटेड भी है, लेकिन उनका राजनीति को वो मानते कि भ्रष्ट है, राजनीति तो सबसे भ्रष्ट है, राजनीति में नहीं जाना चाहिए, राजनीति तो नहीं करनी चाहिए। तो उनके बच्चों के ऊपर भी कुछ ऐसे प्रभाव पड़ते हैं। इवन उनके माता-पिता वोट तक नहीं देते, हो सकता है उनके बच्चे भी इस प्रकार से विरक्त हो जाए, इस चीज़ से अलग हो जाए, तो ये भी एक प्रकार की बाधा है। दूसरा है प्राकृतिक पर्यावरण। प्राकृतिक पर्यावरण को कोई भी व्यक्ति, समाज या देश नियंत्रित नहीं कर सकता, अपितु समाज प्राकृतिक पर्यावरण से प्रभावित होता है। प्राकृतिक पर्यावरण के दोषी होने से उत्पन्न होने वाली विभिन्न समस्याएँ राजनीतिक समाजीकरण के मार्ग में बाधा उत्पन्न करती है। प्राकृतिक कारण क्या होते हैं? फॉर एग्जाम्पल, आप एक दूर दराज के इलाके में हैं, आप जंगल बीहड़ों में रहते हैं, आप आदिवासी हैं, ठीक है, जहाँ तक संचार माध्यमों की पहुँच ही नहीं है, जहाँ तक नेता भी आपके पास वोट मांगने नहीं आते, उन प्राकृतिक पर्यावरण, उस प्राकृतिक पर्यावरण में आपका पॉलिटिकल सोशलाइजेशन देश के मुताबिक नहीं होगा। हालाँकि लोकल लेवल पे आपका हो सकता है, कबीलाई लेवल तक, लेकिन आपका राजनीतिक सोशलाइजेशन में एक बाधा उत्पन्न होती है। अगला है सामाजिक कारण, सोशल इशू। सामाजिक कारणों में समाज का जनक व समाज की उपज माने जाने वाले मानसिक कारक और सांस्कृतिक कारक का विशेष महत्व होता है। सामाजिक कारण जैसे दलित, आदिवासी, महिला, प्रारंभिक काल में क्या होता था, प्राचीन काल में क्या होता था, इन लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं होता था। जो टैक्स नहीं पे कर सकते थे आज़ादी से पहले, उन लोगों को भी वोट देने का अधिकार नहीं होता था। तो ऐसे लोग पॉलिटिक्स में या पॉलिटिकल सोशलाइजेशन से इनका क्या लेना देना है, कोई भी लेना देना नहीं है, तो ये भी एक कारण हो सकता है। प्रारंभिक अवस्था, व्यक्ति में राजनीतिक समाजीकरण का संचार सर्वप्रथम उसके बचपन में होता है। वह अपनी प्रारंभिक अवस्था में माता पिता व परिवार के अन्य सदस्यों से प्रभावित होकर अपने अंतः विचारों के निर्माण का प्रयास करता है, परंतु ये बात खंडित अवस्थित परिवार में असंभव होती है। यानी जो न्यूक्लियर फैमिली है, जहाँ पे राजनीति की बातें ही नहीं होती है, पॉलिटिक्स की बातें ही नहीं होती है, वहाँ पे प्रारंभिक अवस्था में अगर बच्चे ने जन्म लिया है और उसको इस प्रकार की कोई बातचीत का पता नहीं लग रहा है तो उसकी सोशलाइजेशन परिवार में नहीं होगी। किशोरावस्था। किशोरावस्था की परिस्थितियाँ परिस्थितियाँ। किशोरावस्था में जिस प्रकार की परिस्थिति में किशोर रहता है, उससे उसका राजनीतिक समाजीकरण भी प्रभावित होता है। यदि किसी का राजनीतिक समाजीकरण अच्छा है तो स्पष्ट है प्रारंभ से ही अच्छी व अनुकूल परिस्थिति में रहता है। इसके विपरीत कभी-कभी व्यक्ति को प्रतिकूल परिस्थितियाँ मिलने के कारण वह समाज व देशद्रोही का काम करने लगता है। देखिए, किशोरावस्था क्यों जरूरी है? आज आप देखते हैं नेता का बेटा नेता क्यों बनता है, नेता का बेटा नेता क्यों बनता है, उसके अंदर वो गुण क्यों आ जाते हैं कि वो पॉलिटिक्स को समझ लेता है और पॉलिटिक्स का लोगों के ऊपर उपयोग भी करता है। इसका यही कारण है कि उसका जो प्रारंभिक अवस्था है और किशोरावस्था है, ऐसे परिवार में गुजरी जो पॉलिटिकली अवेयर है, वो राजनेता है, तो ये पॉलिटिकल सोशलाइजेशन में क्या है, योगदान करता है। और जहाँ पे प्रारंभिक अवस्था और किशोरावस्था में पॉलिटिक्स की कोई बात नहीं होती है, वो ज़्यादातर ये पाया गया है कि वहाँ पे पॉलिटिकल सोशलाइजेशन ना के बराबर होता है। अब देखते हैं राजनीतिक समाजीकरण का महत्व, राजनीतिक प्रणाली का स्थायित्व। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है किसी भी राजनीतिक प्रणाली के स्थायित्व के लिए। इस संबंध में रॉबर्ट सीजल का कहना है, राजनीतिक समाजीकरण का उद्देश्य व्यक्तियों को ऐसा प्रशिक्षण देना है जिससे वे राजनीतिक समाज के अच्छे क्रियाशील सदस्य बन सके। जब तक राजनीतिक प्रणाली को कार्य करने में और अपनी स्थिरता बनाने में कठिनाई पेश आएगी, तब तक राजनीतिक समाज प्रचलित मूल्यों के अनुकूल नहीं होगा। प्रचलित मूल्य कौन से हैं? डेमोक्रेसी के जो मूल्य हैं, लोकतंत्र, भाईचारा, फ्रीडम, वो सारा तब तक उसके अनुकूल नहीं हो पाएगा। आधुनिक युग में महत्व। आज के युग में व्यक्ति के जीवन के हर क्षेत्र में नित्य नए बदलाव देखे जाते हैं। वैज्ञानिक व यांत्रिक विकास ने सामाजिक जीवन के मूल्य आधारों को ही परिवर्तित कर दिया है, जिससे मानव के विचारों में भी परिवर्तन आया है। ऐसे क्रांतिकारी परिवर्तन का प्रभाव राजनीतिक तंत्रों, विचारधाराओं पर पड़ता है। इस स्थिति में राजनीतिक समाजीकरण का महत्व और बढ़ गया है।
सचेत नागरिक का विकास। नागरिकों की सुचेतना पर ही किसी राजनीतिक तंत्र की सफलता निर्भर करती है। कितना अवेयर है व्यक्ति, उसी से पता लगता है कि कोई पॉलिटिकल व्यवस्था कितनी स्थायी रहेगी। राजनीतिक तंत्र की सफलता के लिए यह बात आवश्यक है कि उसके उद्देश्य स्पष्ट हों, जिसे लोगों द्वारा पूर्णतः समझा गया हो और उसका समर्थन प्राप्त हो। यह तभी संभव है जब लोगों में राजनीतिक मूल्यों, विश्वासों, दृष्टिकोणों को विकसित करने के लिए राजनीतिक समाजीकरण की क्रिया को अपनाया जाए। राजनीतिक प्रणाली को कुशलता और स्थिरता प्रदान करती है और मनुष्यों को राजनीतिक प्राणी बनाने में सहायक होता है। तो पॉलिटिकल सोशलाइजेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पॉलिटिकल सोशलाइजेशन से ही किसी देश की व्यवस्था चलती है। इसके साथ हस्तांतरण भी इंपॉर्टेंट है। राजनीतिक समाजीकरण से राजनीतिक संस्कृति का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचारित होना, एक रूप राजनीतिक संस्कृति वाले देशों में यह विशेषता अनिवार्यता समझी जाती है, क्योंकि इनमें राजनीतिक स्थायित्व का अस्तित्व पाया जाता है। एक रूप राजनीतिक संस्कृति यानी पूरे देश की एक जैसी जहां पे संस्कृति होती है उसे कहा जाता है एक रूप राजनीतिक संस्कृति। राजनीतिक परिवर्तन के संबंध में राजनीतिक समाजीकरण का राजनीतिक परिवर्तन से गहरा संबंध है। अगर पॉलिटिकली अच्छा सोशलाइजेशन लोगों का हुआ है, अच्छा पॉलिटिकल सोशलाइजेशन हुआ है, तो वो अच्छे राजनेता को चुनते हैं। उन्हें पता है कि किसे वोट देना है, किसे वोट नहीं देना है। यानी राजनीतिक समाजीकरण का राजनीतिक परिवर्तन से गहरा संबंध है। राजनीतिक समाजीकरण से बनने वाले नए विश्वास और मूल्य राजनीतिक परिवर्तन ला सकते हैं। राजनीतिक परिवर्तन के बाद भी राजनीतिक समाजीकरण की प्रक्रिया समाप्त नहीं होती है और वो चलती रहती है। अगला है राजनीतिक यानी पॉलिटिकल एजुकेशन। राजनीतिक समाजीकरण में औपचारिक तथा अनौपचारिक दोनों तरह की राजनीतिक शिक्षा को शामिल किया जाता है। राजनीतिक समाजीकरण का उद्देश्य मनुष्यों की राजनीतिक संस्कृति को स्थिर रखना या उसमें परिवर्तन लाना है। तो दोस्तों, ये था हमारा एक लेक्चर जिसके अंदर हमने पॉलिटिकल सोशलाइजेशन को डीपली एनालिसिस करने की कोशिश की। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। Thank you, thanks for watching.